हेलो welcome दोस्तों, देवभूमि एजुकेशन पॉइंट में आपका स्वागत है एक बार फिर से। तो साथियों, यहाँ पर जो है यूके ट्रिपल एस सी ने एक विज्ञप्ति यहाँ पर जारी की है आज। तो आप लोग देखेंगे यहाँ पर को दोस्तों, इसमें जो डेट अब मतलब प्रकाशन की तिथि है वो सत्रह तारीख से है और चौबीस तारीख से आप इसमें फॉर्म भरना शुरू कर सकते हैं। ठीक है, सत्रह तारीख से आप इसमें फॉर्म भरना शुरू कर, सॉरी चौबीस तारीख से फॉर्म भरना इसमें शुरू कर सकते हैं। और जो लास्ट डेट रहने वाली है वो आपकी रहने वाली है दोस्तों चौदह तारीख को, चौदह अक्टूबर को। ठीक है, तो इस प्रकार से जो है आप देखेंगे यहाँ पर को लगभग आपको यहाँ पर बीस दिन का समय मिलने वाला है इसमें। ठीक है, तो लगभग बीस दिन का इसमें समय मिलेगा आपको। तो आप लोग इस फॉर्म को भर लीजिए और इसका डिटेल समझ लेते हैं, जो जो चीज़ें इसमें ज़रूरी हैं उस पर हम बात कर लेते हैं फटाफट से। ठीक है, और ऑनलाइन आवेदन पत्र में एडिटिंग के लिए आपको मौका मिलने वाला है अठारह अक्टूबर से लेकर के इक्कीस अक्टूबर से अक्टूबर तक आपको इसमें समय मिलेगा। तो और इसकी जो परीक्षा की तिथि दी गई है, अनुमानित तिथि होती है, तो आठ दिसंबर तक इसकी, इसके एग्ज़ाम होंगे। ठीक है, आठ दिसंबर को। चलिए तो बात करते हैं इसकी जो मेन चीज़ें हैं उन पर बात कर लेते हैं फटाफट से। दोस्तों इसमें जो पदों की संख्या है वो लगभग इसमें कुल पदों की संख्या है इसमें दो सौ सत्तावन। ठीक है, दो सौ सत्तावन पद इसमें रहने वाले हैं। और ऑनलाइन आवेदन पत्र ही आपको पता है आजकल ऑनलाइन ही फॉर्म भरे जाते हैं, तो ऑफलाइन का इसमें कोई नहीं दिया गया है ऑप्शन, जैसे कि आपको पता ही है। पदों के विवरण की बात कर लेते हैं और इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होगी केवल उस पर ही हम बात करेंगे। ठीक है, तो अब यहाँ पर अपर निजी सचिव है, तो अपर निजी सचिव के दोस्तों यहाँ पर कुल पदों की अगर बात करेंगे कुल तीन पद है इसके अंतर्गत। और इसमें अनुसूचित जाति के लिए जो है ना वो एक पद है और बाकी ई डब्ल्यू एस के लिए एक है और अनारक्षित के लिए भी एक पद यहाँ पर रहने वाला है। और उसके बाद टोटल पदों की बात मैंने आपको बता दिया था, टोटल पद कितने हैं यहाँ पर, टोटल पद तीन पद है यहाँ पर। ठीक है, तो टोटल तीन पद इसके लिए है। अब बात इसमें जो मेन चीज़ आती है वो आयु सीमा की आती है। आयु सीमा जो इसमें मांगी गई है वो 21 वर्ष से लेकर के 42 वर्ष तक आयु सीमा है। वेतनमान वगैरह आप देख सकते हैं, लेवल एट की ये भी जॉब रहने वाली। तो इसमें ये ग्रुप सी का है, ये वाली जो पद पद होंगे सभी लगभग लगभग लेवल एट के होंगे, जिसमें कुछ अलग होगा उसको हम बता लेंगे। जो सबसे मेन चीज़ यहाँ पर होता है वो अनिवार्य शैक्षिक अर्हता होता है। तो अनिवार्य शैक्षिक अर्हता में देखिए यहाँ पर स्नातक की उपाधि आपके पास होनी चाहिए। ठीक है, स्नातक इसमें माना मांगा गया है और उसके समकक्ष आपको देखिए स्टेनो, ठीक है, स्टेनोग्राफी, स्टेनो आपने किया होना चाहिए हिंदी और अंग्रेजी दोनों में अस्सी शब्द प्रति मिनट। ठीक है, तो ये यहाँ पर दे, दिया है। और बाकी कंप्यूटर पर भी आपको आना चाहिए, कंप्यूटर में भी इसमें चार हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटे की गति से इसमें मांगा गया है। अगर अधिमानी अर्हता की बात करें तो आप जानते ही हैं वो सभी में एक ही रहता है, या तो प्रादेशिक सेना में दो वर्ष की कम से कम अवधि की इसमें सेवा की होनी चाहिए, या भूतपूर्व सैनिक होनी चाहिए, या फिर आपके पास बी प्रमाण पत्र एनसीसी का होना चाहिए। ये इसमें क्राइटेरिया रहता है। अब इसमें वैयक्तिक सहायक के भी पद आए हैं, तो वैयक्तिक सहायक में देखिए इसमें टोटल जो पद है ना, कुल पदों की संख्या इसमें भी केवल तीन है।
तीन पद इसमें केवल है, जिसमें से अनुसूचित जाति के लिए एक पद है और अनारक्षित के लिए दो पद हैं और कुल मिला के इसमें तीन पद इसके अंतर्गत भी आते हैं। ये है लेवल सिक्स की, ठीक है। अभी हमने कहा कि लगभग सभी का जो है लेवल एट रहेगा, लेकिन इसमें थोड़ा चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। तो इसमें लेवल ये सिक्स की जॉब है और 18 से लेकर के बयालीस वर्ष तक की इसमें एज मांगी गई है। और जो एज की गणना होगी वो मैं आपको लास्ट में बता दूंगा कि एज की गणना आपको कब करनी है, ठीक है, किस तरीके से आपको घटाना है, क्या करना है। दोस्तों इसमें अनिवार्य जो अर्हता है वो इंटरमीडिएट सबसे पहले तो मांगा गया, या फिर उसी के इक्विवेलेंट कोई अन्य आपकी एजुकेशन होनी चाहिए। कंप्यूटर पर हिंदी टंकण जो है न्यूनतम जो है चार हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटा और आशुलिपिक में देखिए आप अस्सी शब्द प्रति मिनट, ठीक है, तो इसमें मांगा गया है। और बाकी इसमें अंग्रेजी आशुलिपिक और टंकण में प्रवीण अभ्यर्थियों को अधिमान भी दिया जाएगा, ठीक है। बाकी अधिमानी अर्हताएं वही रहने वाली है जो दूसरे पदों में थी। आशुलिपिक की बात करते हैं यहाँ पर व्यक्ति सहायक की, इसमें पंद्रह पद हैं, ठीक है, पंद्रह पद हैं। जब आप फॉर्म भरोगे ना तो इसमें आपको अलग अलग करने की जरूरत नहीं है, जो आपकी एजुकेशन है उसके हिसाब से आप इसमें अपनी एजुकेशन डालोगे, उसमें टिक करने को आएगा, ठीक है। तो जो जो क्वालिफिकेशन आप पूरे करते होंगे उसमें टिक आप कर सकते हैं। इस प्रकार से फॉर्म भरा जाएगा। अगर नहीं पता चलेगा आपको तो बता सकते हैं आप, आपको बता दिया जाएगा उस समय। कुल चार पद हैं, जिसमें से अनुसूचित जाति के एससी के लिए तीन पद हैं और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए ओबीसी के लिए दो पद हैं और ईडब्ल्यूएस के लिए एक है, अनारक्षित के लिए यहाँ पर देखेंगे आप नौ पद हैं। कुल मिला के यहाँ पर पंद्रह पद रहने वाले हैं। जैसे कि बताया ये लेवल पाँच की जॉब है। अभी हमने सबसे पहले आठ बताया, फिर छह बताया, ये लेवल पाँच की जॉब है। इक्कीस वर्ष से बयालीस वर्ष तक की आयु सीमा जो है इसमें भी मांग दी गई है, ठीक है, बयालीस वर्ष तक की आयु सीमा इसमें भी मांगी गई है। अब आप देखेंगे यहाँ पर को आ, आ, जो शैक्षिक अर्हता है तो अनिवार्य शैक्षिक अर्हता में आप देखिए यहाँ पर माध्यमिक शिक्षा परिषद राज्य सरकार के द्वारा मान्यता प्राप्त परीक्षा समकक्ष परी देखिए यहाँ पर लिखा ही नहीं है इन्होंने, माध्यमिक शिक्षा यानी कि ट्वेल्थ तक का इसमें मांगा गया होगा, ठीक है ना। माध्यमिक शिक्षा या राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण की हो तो यहाँ पर ट्वेल्थ आप मान के चलेंगे, ठीक है। इसमें ट्वेल्थ आपसे मांगा गया है इंटरमीडिएट, और यहाँ पर जो टंकण के लिए है चार हजार की डिप्रेशन की इसमें टंकण मांगा गया है। और आशुलिपिक में आप देखेंगे, ठीक है, अंग्रेजी में तो सौ शब्द प्रति मिनट और हिंदी के लिए यहाँ पर अस्सी शब्द प्रति मिनट मांगा गया है, ठीक है। ये ध्यान रखना आपने, अधिमान्य अर्हता में वही रहता है सेम। वैयक्तिक सहायक की अगर बात करते हैं तो वैयक्तिक सहायक देखिए आप यहाँ पर कुल पद इसमें दो पद है, ठीक है। वैयक्तिक सहायक में कुल पद दो हैं और जिसमें से एक पद अनुसूचित जाति के लिए है और एक पद किसके लिए है, एक पद यहाँ पर अनुसू सॉरी अनारक्षित के लिए है, तो कुल मिला के यहाँ पर दो पद हैं। ये भी लेवल पाँच की जॉब है, आप देख सकते हैं सैलरी का जो रहता है इसमें अट्ठारह से बयालीस वर्ष तक की इसमें एज मांगी गई है आप लोगों से।
इसमें जो अनिवार्य शैक्षिक अर्हता है वो है स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए और हिंदी और अंग्रेजी भाषा का अच्छा ज्ञान होना चाहिए। हिंदी और अंग्रेजी में यहाँ पर आशु लिपिक में जो है आपसे अस्सी शब्द प्रति मिनट और कंप्यूटर में जो है हिंदी और अंग्रेजी में टंकण के लिए आपसे न्यूनतम जो है चार हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटा मांगी गई है, ठीक है। तो ये भी यहाँ पर रहने वाला। अधिमानी में, अधिमान्य अर्हता में इसमें कुछ अलग दिया गया है, कंप्यूटर का कार्य साधक ज्ञान होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर डिटेल में कंप्यूटर में इसमें दिया गया है। उसके बाद बात करते हैं वैयक्तिक सहायक की। देखिए वैयक्तिक सहायक आप देख रहे होंगे, बार बार कंफ्यूज हो रहे होंगे कि वैयक्तिक सहायक वैयक्तिक सहायक आ रहा है, लेकिन ये अलग अलग विभागों के लिए है, ठीक है ना। आप आपको बताता हूँ यहाँ पर, जैसे कुल पद इसमें बाईस है इस वाले वैयक्तिक सहायक में, तो इसमें देखिए वैयक्तिक सहायक उत्तराखंड राज्य प्राविधिक प्राधिकरण नैनीताल के लिए है, ठीक है। और इसमें दूसरा है वैयक्तिक सहायक जिला प्रादेशिक सेवा प्राधिकरण अल्मोड़ा के लिए। तो अलग अलग विभागों के लिए है, जैसे इसमें जो नैनीताल है इसमें इसके लिए दो पद हैं और अल्मोड़ा के लिए केवल एक पद है जो भी ओपन के लिए है, ठीक है, जनरल के लिए है। और वैयक्तिक सहायक सेवा प्राधिकरण के लिए है, ये बागेश्वर के लिए है, तो इसमें भी केवल एक पद रहने वाला है। उसके बाद ये चमोली के लिए है दोस्तों, ये वाला चमोली के लिए, इस चमोली के लिए भी एक पद है। चंपावत के लिए देखेंगे आप, चंपावत के लिए भी केवल एक पद यहाँ पर रहने वाला है, ठीक है। उसके बाद देहरादून के लिए आप देखेंगे यहाँ पर देहरादून के लिए भी एक पद दोस्तों यहाँ पर को है, ठीक है। और हरिद्वार की अगर बात करें तो हरिद्वार के लिए भी केवल एक पद है, ये केवल ओपन के लिए है, ध्यान रखना, ठीक है। और नैनीताल का देखेंगे आप यहाँ पर सेवा प्राधिकरण में, तो ये भी अनारक्षित के लिए है और इसमें भी केवल एक पद है। वैयक्तिक सहायक पौड़ी गढ़वाल की अगर बात करते हैं आप, पौड़ी गढ़वाल के लिए भी केवल एक पद है जो अनारक्षित के लिए है। और पिथौरागढ़ की बात करते हैं यहाँ पर, तो पिथौरागढ़ के लिए भी अनारक्षित के लिए है, केवल एक ही पद है। वैयक्तिक सहायक रुद्रप्रयाग में ये भी अनारक्षित के लिए केवल एक पद है, ठीक है। तो ये केवल एक एक पद इसके अंतर्गत आने वाले हैं, तो इसमें पंद्रह पद हैं, एक में दो हैं, बाकी सभी में एक एक है। तो बाकी सभी देखिए, सबको पढ़ना जरूरी नहीं है, तो जितने भी हुए हैं। अब देखिए वैयक्तिक सहायक स्थायी लोक अदालत अल्मोड़ा है, ठीक है, तो ये अलग विभाग है, तो इसके लिए भी इसमें एक पद दिया गया है, ठीक है। और लोक अदालत देहरादून है, फिर हरिद्वार आ जाता है वैयक्तिक सहायक स्थायी लोक अदालत में सभी में, तो एक एक पद इनके लिए रखा गया है। और उसके बाद पौड़ी के लिए एक पद, अदालत टिहरी गढ़वाल के लिए एक पद और उधम सिंह नगर के लिए भी एक पद यहाँ पर को रहने वाला है, ठीक है। तो कुल मिला के, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, कुल मिला के यहाँ पर बाईस पद रहने वाले हैं। तो बाईस पदों में आप देखेंगे दोस्तों जो है हर डिस्ट्रिक्ट के लिए अलग अलग है, ठीक है ना, हर डिस्ट्रिक्ट के लिए अलग अलग दिए गए हैं। लेवल पाँच की ये जॉब है, अट्ठारह वर्ष से बयालीस वर्ष जो ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उनको, उन पर बात करते हैं, तो अट्ठारह से बयालीस वर्ष तक का इसमें मांगा गया है। अनिवार्य शैक्षिक अर्हता जो है ये महत्वपूर्ण हो जाता है, तो इसमें भी इंटरमीडिएट आप लोगों से मांगा गया या फिर उसके समकक्ष आपकी होना चाहिए। और न्यूनतम अस्सी शब्द प्रति मिनट जो है कंप्यूटर पर हिंदी टंकण में चार हज़ार, ठीक है, आशु लेखन में अस्सी और हिंदी टंकण में चार हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटा होनी चाहिए स्पीड।
और अधिमानी अर्हताएं की बात करें तो अंग्रेजी में आंसू लेखन में न्यूनतम 100 शब्द प्रति मिनट और कंप्यूटर पर जो है अंग्रेजी में 5000 की डिप्रेशन यहाँ पर मांगा गया है। प्रादेशिक सेना में दो वर्ष की अवधि ये वही है और एनसीसी का सी सर्टिफिकेट या फिर बी सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। जिसके पास सी होगा उसको वरीयता ज़्यादा मिलेगी और बी वाले को वहाँ पर पीछे हो जाएगा अगर सेम नंबर होते हैं यहाँ पर, बाकी चीज़ें अगर सेम होती है तब। अब वैयक्तिक सहायक यहाँ पर फिर दिया है तो वैयक्तिक सहायक में इसमें कुल दो पद हैं, ठीक है, इस वाले में कुल दो पद हैं। तो इन दो पदों में आप देखेंगे ये है वैयक्तिक सहायक राज्य उपभोक्ता विवाद प्रतिशोध आयोग, ठीक है, प्रतितोष आयोग। तो राज्य आयोग संवर्ग में इसमें केवल एक पद है जो किसके लिए, अनारक्षित के लिए है, ठीक है। बात करते हैं तो इसमें वैयक्तिक सहायक राज्य उपभोक्ता ये भी उसके लिए जिला उपभोक्ता संवर्ग में, ठीक है, ये है राज्य आयोग संवर्ग और ये है जिला उपभोक्ता संवर्ग में, ठीक है। तो इसमें भी अलग है, तो इसमें केवल एक पद है, तो कुल मिला के इसमें भी दो पद इस वाले में रहने वाले हैं। लेवल पाँच की जॉब है, जैसे कि मैंने आपको बता दिया था, अट्ठारह वर्ष से बयालीस वर्ष की आयु इसमें भी है। अराजपत्रित स्थायी अंशदायी पेंशन युक्त अनिवार्य शैक्षिक अर्हता जो सबसे महत्वपूर्ण हमारे लिए सेक्शन हो जाता है, ठीक है। आशुलिपिक राज्य आयोग हेतु देखिए, ठीक है, जो राज्य आयोग जो पहला वाला बताया था, उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा द्वारा माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश किसी भी इंटरमीडिएट, यहाँ पर ध्यान रखेंगे इंटरमीडिएट या उसके समकक्ष द्विभाषी आशुलेखन द्विभाषी, जैसे कि बाइलिंगुअल जिसको बोलते हैं, अंग्रेजी और हिंदी में, ठीक है, अंग्रेजी और हिंदी दोनों में आशुलिपिक अंग्रेजी में सौ और हिंदी में अस्सी शब्द प्रति मिनट आपके द्वारा यहाँ पर कंप्लीट होने चाहिए, आप इसमें तभी पास हो पाएंगे। अंग्रेजी और हिंदी टंकण में पाँच हज़ार और मतलब अंग्रेजी में पाँच हज़ार और हिंदी में चार हज़ार, दोनों एक साथ लिखा है इन्होंने, तो इस प्रकार से ये होगा, ठीक है। और एमएस ऑफिस का ज्ञान भी आपको होना चाहिए, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का ज्ञान होना चाहिए, ठीक है। आशुलिपिक जिला फोरम के लिए यहाँ पर देखिए, इसमें भी जो है इंटरमीडिएट मांगा है इन्होंने, इंटरमीडिएट या उसके समकक्ष आशुलेखन में अस्सी शब्द प्रति मिनट और टंकण में चार हज़ार की डिप्रेशन मांगा गया, जबकि जो आशुलिपिक राज्य आयोग है उसमें ज़्यादा है थोड़ा, ठीक है, इंग्लिश में ज़्यादा है हिंदी में, लेकिन यहाँ पर केवल हिंदी के लिए आपको पूछा गया है चार हज़ार की डिप्रेशन और अस्सी शब्द प्रति मिनट। एमएस ऑफिस का ज्ञान यहाँ पर भी जरूरी मांगा गया है। अधिमानी अर्हताएं की अगर बात करते हैं तो अन्य बातें समान होने पर वही है सेम जो बाकी ग्रुप सी की एग्जाम में रहता है, ठीक है। ये चीज़ें आपने ध्यान से देख ली हैं। अब देखते हैं कुछ नई चीज़ें। तो नई चीज़ों में आप देखिए यहाँ पर वैयक्तिक सहायक का फिर अब यहाँ पर दे दिया इन्होंने पद। तो वैयक्तिक सहायक में जो कुल पद है यहाँ पर दो सौ सात है, सबसे ज़्यादा इसमें ही है, ठीक है। अब ये कहाँ पर है इसको देखना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए हो जाता है क्योंकि इसमें थोड़ा ज़्यादा पद है। वैयक्तिक सहायक प्रशिक्षण एवं सेवा योजन, देखिए ये जो सेवायोजन कार्यालय होते हैं वहाँ पर के लिए, ये हल्द्वानी के लिए है। हल्द्वानी के लिए यहाँ पर चार पद हैं जो कि किसके लिए है, अनारक्षित के लिए है सारे के सारे, जिसमें उत्तराखंड महिला के लिए एक पद दिया गया है। और वैयक्तिक सहायक राज्य कर विभाग उत्तराखंड में देखें तो यहाँ पर तैंतीस पद हैं, जिसमें से अनुसूचित जाति के लिए है पाँच पद, ठीक है, अनुसूचित जाति के लिए पाँच है, अनुसूचित जनजाति के लिए दो है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए छः है और आर ई डब्ल्यू एस के लिए तीन, जनरल के लिए ई डब्ल्यू एस के लिए तीन और जनरल के लिए सत्रह, टोटल मिला के यहाँ पर कितने हैं दोस्तों, टोटल यहाँ पर तैंतीस पद हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखेंगे। उसके बाद वैयक्तिक सहायक वन विभाग की है, तो वन विभाग में भी है, तो वन विभाग में सात पद हैं, जिसमें से आप देख सकते हैं यहाँ पर अनुसूचित जाति के लिए पाँच है, अनुसूचित जनजाति के लिए एक है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए एक पद है। तो ये पूरा डिटेल इसके लिए रहने वाला है। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है आप लोगों को डिटेल में बताना, लेकिन कई लोग इसमें कन्फ्यूजन में रहते हैं, तो इसलिए थोड़ा सा इसको बताना ज़रूरी हो जाता है। वैयक्तिक सहायक कृषि विभाग में है, तो कृषि विभाग के लिए यहाँ पर कुल मिला के पाँच पद हैं साथियों, जिसमें से तीन पद हैं अनुसूचित जाति एससी के लिए और एक पद है एसटी के लिए, ई डब्ल्यू ओबीसी के लिए एक पद है। कुल मिला के यहाँ पर पाँच पद है, जिसमें से महिला के लिए एक रखा गया जो एससी से है। बात करेंगे उत्तराखंड कल्याण विभाग में, परिवार कल्याण विभाग में वैयक्तिक सहायक चिकित्सा स्वास्थ्य और परिवार कल्याण विभाग में, तो इसमें पंद्रह पद हैं, कुल मिला के पंद्रह पद हैं, जिसमें से आप देख सकते हैं अनुसूचित जाति के लिए यहाँ पर चार पद हैं और ईडब्ल्यूएस के लिए एक और ओबीसी के लिए एक पद। तो कुल मिला के पंद्रह पद हैं, जिसमें महिलाओं के लिए भी यहाँ पर पद रखे गए हैं, एक पद एससी की महिला के लिए और दो पद जनरल की महिलाओं के लिए, कुल मिला के तीन पद यहाँ पर महिलाओं के लिए, ठीक है। तो बात करेंगे आगे परिवहन कार्यालय उत्तराखंड में, ठीक है। तो परिवहन संभागीय परिवहन कार्यालय उत्तराखंड के लिए, तो इसमें कुल मिला के दो पद हैं, एक एससी के लिए और एक जनरल के लिए। वैयक्तिक सहायक आयुक्त परिवहन आयुक्त कार्यालय उत्तराखंड देहरादून के लिए बात करेंगे तो देहरादून के लिए यहाँ पर चार पद है कुल मिला के, ठीक है। और उसके बाद राजस्व के लिए जो पौड़ी के लिए है मंडलायुक्त गढ़वाल मंडल राजस्व के लिए, तो उसमें दो सॉरी सात पद हैं कुल मिला के, जिसमें से सभी को पद मिले हैं, जिसमें एससी के लिए दो, ई डब्ल्यू एस टी के लिए एक, ई डब्ल्यू एस और सभी के लिए एक एक है, और जनरल के लिए इसमें दो हैं। फिर महिलाओं के लिए भी इसमें पद दिए गए हैं, ठीक है, एससी को छोड़ करके बाकी महिलाओं के लिए इसमें पद है। वैयक्तिक सहायक उत्तराखंड लोक निर्माण विभाग की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों सत्ताईस पद हैं टोटल कुल मिला के, बीस पद इसमें जनरल के लिए हैं और दो पद इसमें ई डब्ल्यू एस के लिए, एक पद इसमें एस टी के लिए है, एस सी के लिए इसमें कोई पद नहीं है लोक निर्माण विभाग में। वैयक्तिक सहायक राज्य कल्याण विभाग उत्तराखंड की बात करें, इसमें कुल मिला के दो पद हैं, ठीक है। देखते हैं आगे वैयक्तिक सहायक कार्यालय registrar firms society and chits में, तो इसमें केवल दो पद हैं, ठीक। बात करेंगे ग्राम नियोजन विभाग उत्तराखंड में वैयक्तिक सहायक मुख्य नगर एवं ग्राम नियोजन विभाग में, तो इसमें कुल मिला के इसमें भी केवल दो ही पद हैं।
और श्रम आयुक्त हल्द्वानी में देखिए इसमें केवल एक पद है। वैयक्तिक सहायक संभागी उत्तराखंड में देखेंगे आप, इसमें केवल एक पद है। उसके बाद है आबकारी कार्यालय आबकारी आयुक्त देहरादून के लिए केवल एक पद, ठीक। बात करेंगे अर्थ और सांख्य उत्तराखंड देहरादून के लिए तो केवल एक पद। तो ऐसे ही अलग अलग विभागों में एक एक दो दो एक एक दो दो पद हैं। हालांकि इससे आपको कोई मैटर नहीं करता है देखना, लेकिन एक मोटा मोटा अंदाज आपको होना चाहिए कि कहाँ पर कितने पद हैं और इनका पूरा डिटेल थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए फॉर्म भरने से पहले, तैयारी करने से पहले। तो कुल योग यहाँ पर एक है इसका भी। वैयक्तिक सहायक संस्कृति निदेशालय उत्तराखंड में केवल एक पद है साथियों यहाँ पर। और डेयरी विकास उत्तराखंड में भी तीन पद हैं केवल, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आप इन चीज़ों को, बाकी चीज़ों को देख सकते हैं। मैं इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बताता हूँ और इसमें लेवल कौन से लेवल का है ये देखते हैं। देखिए सिंचाई विभाग है, सिंचाई विभाग में सबसे ज़्यादा है, ठीक है ना। सिंचाई विभाग में 49 है यहाँ पर को देख सकते हैं आप, सभी को पद मिले हैं। एससी के लिए इसमें 9 हैं, बाकी दो हैं और ईडब्ल्यूएस के लिए सात हैं, ठीक है। और सॉरी ओबीसी के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए चार हैं। पशुपालन विभाग में देखिए आप यहाँ पर को केवल नौ पद हैं, ठीक है। और उद्योग विभाग में देखिए आप यहाँ पर आठ पद हैं। प्राविधिक शिक्षा विभाग में देखेंगे आप यहाँ पर को, अच्छा यहाँ पर कोई पद नहीं है। ग्रामीण विभाग में है, ग्रामीण विभाग में नहीं है। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया 207 पद हैं, जिसमें से 47 महिलाओं के लिए हैं और बाकी आप यहाँ पर डिटेल देख सकते हैं। इस विज्ञप्ति को डिटेल में देख करके बाकी मैं टेलीग्राम पर भी ये पूरा डाल दूंगा इसका जो भी पीडीएफ होगा, ठीक है। तो उपरोक्त तालिका के बिंदु संख्या 32 और 33 पर अंकित नियोक्ता विभागों से आरक्षण के अनुसार पदों की संख्या प्राप्त होने पर उक्त विभाग के पदों को तदनुसार सम्मिलित किया जाएगा। अच्छा, तो इसमें आरक्षण के हिसाब से फिर उसको कर दिया जाएगा, बता रहे हैं, ठीक है। चलिए ये बात की बात है। फिलहाल देखते हैं आयु सीमा इसमें कितना मांग रहे हैं। तो इसमें 18 वर्ष से लेकर के 42 वर्ष तक आपकी आयु सीमा इसमें भी मांग रहे हैं। तो बाकी शैक्षिक अर्हताएं देखते हैं जो सबसे महत्वपूर्ण हमारे लिए हो जाता है, ठीक है। तो अनिवार्य अर्हता इसमें है इंटरमीडिएट, ठीक है। तो इसमें भी इंटरमीडिएट मांगी गई है आशुलिपिक में विभिन्न विभागों में। और इसमें आशुलिपिक में देखिए आप देखिए न्यूनतम गति जो है 80 शब्द प्रति वो होना चाहिए हिंदी में, ठीक है। और टंकण की बात करेंगे तो न्यूनतम 4000 की डिप्रेशन प्रति घंटा इसमें मांगा गया है। अधिमान्य अर्हताएं वही रहती हैं सेम जो ग्रुप सी में है, तो वो यहाँ पर सेम मांगी गई है। अब यहाँ पर आशुलिपिक सह डाटा एंट्री ऑपरेटर एक नया यहाँ पर देखने को मिल रहा है पदनाम, तो इसमें कुल तीन पद हैं, ठीक है। डाटा एंट्री ऑपरेटर में तीन पद है, जिसमें से आप देखेंगे आशुलिपिक सह डाटा एंट्री ऑपरेटर उत्तराखंड सूचना आयोग में है दोस्तों, ये सूचना आयोग में, ठीक है, जिसमें से एक पद तो है यहाँ पर एससी के लिए और जनरल के लिए दो पद हैं। कुल मिला के यहाँ पर पदों की संख्या जो है वो तीन है, ठीक है।
चलिए देखते हैं, लेवल चार की ये जॉब है। जैसे जैसे हम नीचे को बढ़ रहे हैं वैसे वैसे लेवल भी इसका घटते जा रहा है। अठारह से लेकर के बयालीस वर्ष तक की इसमें एज मांगी गई है। और अनिवार्य शैक्षिक अर्हता की अगर बात करें तो इसमें इंटरमीडिएट मांगा गया है या फिर उसी के समकक्ष कोई अन्य जो है यहाँ पर आपने किया होगा तो वो होगा। और कंप्यूटर पर हिंदी टंकण में यहाँ पर चार हज़ार की डिप्रेशन इसमें मांगा गया है, ठीक है, चार हज़ार की डिप्रेशन इसमें मांगा गया है दोस्तों हिंदी के लिए। बात करते हैं आशुलिपिक में, आशुलिपिक में तो यहाँ पर अस्सी शब्द प्रति मिनट की गति से आपको करना पड़ेगा टाइपिंग, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, अधिमान में सेम वही रहने वाला है जो अभी तक चल रहा है। बात करते हैं वैयक्तिक सहायक आशुलिपिक ग्रेड टू की बात करें तो इसमें कुल मिला के कुल दो ही पद हैं इसमें ग्रेड टू में। इसमें वैयक्तिक सहायक आशुलिपिक ग्रेड टू उत्तराखंड पर्यटन विकास परिषद के लिए है, कुल दो पद हैं जिसमें से एक एससी के लिए है, एक जो है ईडब्ल्यूएस के लिए है। ये भी लेवल फोर की जॉब रहने वाली है। इक्कीस वर्ष, जैसे कि अभी तक आप देख रहे थे, इक्कीस वर्ष से बयालीस वर्ष तक इसमें है, किसी में अट्ठारह वर्ष था, ठीक है। तो इसमें इंटरमीडिएट भी, इसमें भी इंटरमीडिएट मांगा गया है या उसके समकक्ष। हिंदी में आशुलिपिक में यहाँ अस्सी शब्द प्रति मिनट और हिंदी टंकण में क्रमशः तीस शब्द टंकण की गति चार हज़ार की डिप्रेशन, ठीक है। कम से कम इसमें तीस शब्द लिखने हैं और उसकी गति होनी चाहिए चार हज़ार की डिप्रेशन ने नई कंडीशन यहाँ पर रख दी है, ठीक है। किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से एक वर्ष का डिप्लोमा होना चाहिए दोस्तों कंप्यूटर में, ठीक है। तो कंप्यूटर में एक वर्ष का डिप्लोमा भी यहाँ पर को मांगा गया है, ये थोड़ा एक नया यहाँ पर दे दिया गया इन्होंने कंप्यूटर का डिप्लोमा वाला। और उसके बाद बात करें अधिमानी अर्हताएं की, तो वही सेम रहने वाली है, ठीक है। अधिमानी अर्हताओं में लिखित परीक्षा का पाठ्यक्रम की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर जो लिखित परीक्षा होगी वो आपकी सौ अंकों की एक वस्तुनिष्ठ प्रकार की परीक्षा होगी, ठीक है, जिसके लिए समय आपको मिलने वाला है दो घंटे का समय, ठीक है। और इसमें जो है आपकी शैक्षिक अर्हता से संबंधित प्रश्न होने वाले हैं, बाकी सिलेबस में भी आपको इसमें बाद में बताने वाला हूँ। अभ्यर्थी जो है परीक्षा कार्यक्रम के लिए परिशिष्ट एक का अवलोकन करें। ओबीसी श्रेणी के अभ्यर्थियों के लिए इसमें पैंतालीस प्रतिशत, ठीक है, और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए पैंतीस प्रतिशत न्यूनतम अंक लाना है, ठीक है। एससी और एसटी के लिए, सामान्य के लिए और ओबीसी के लिए पैंतालीस प्रतिशत रहने वाला है, ठीक है। अब इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो देखते हैं फटाफट से, बाकी ये तो सब वही दिया गया है। अधिमान में आपको पता है आयु की गणना की बात मैंने आपसे कहा था, तो आयु की जो गणना होगी वो एक जुलाई 2024 को होगी। आपकी जो वर्तमान जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है, ठीक है, उसको आप एक जुलाई 2024 में से घटा देंगे तो आपकी आयु निकल आएगी। जो 18 से बयालीस या 21 से बयालीस जो भी एज मांगी गई है उतना इसके बीच आपकी आयु होनी चाहिए, ठीक है। तो पाँच वर्ष की छूट भी यहाँ पर मिल जाती है दोस्तों, ठीक है। अलग अलग जैसे एससी है, एसटी और ओबीसी के लिए, तो यहाँ पर पाँच वर्ष की छूट मिल जाती है, ठीक है, पाँच वर्ष की छूट यहाँ पर मिल जाती है। दिव्यांग वगैरह के लिए भी आप देखेंगे यहाँ पर दस वर्ष की छूट मिल जाती है एज में। तो ये चीज़ें आप आप देखते रहिए, ये आपको पता ही होगा, ठीक है। और बाकी चीज़ें जो इम्पोर्टेंट, हाँ यहाँ पर देखिए आवेदन के लिए जो पात्रता दी है वो अभ्यर्थी उत्तराखंड राज्य में किसी भी सेवायोजन कार्यालय में आवेदन पत्र प्राप्ति की अंतिम तिथि तक पंजीकरण हुआ हो, ठीक है। जब आवेदन लास्ट डेट होती है ना, उससे पहले आपका रजिस्ट्रेशन जो है कहाँ पर होना चाहिए, एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, जो भी आपका एम्प्लॉयमेंट ऑफिस होगा। राज्य का मूल निवास या स्थायी निवास प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, अगर आपके पास नहीं है तो आप फॉर्म नहीं भर सकते हो, ये चीज़ भी ध्यान रखना आपने। इंटरमीडिएट वगैरह की जो परीक्षा है वो उत्तराखंड राज्य से ही आपने की होनी चाहिए। इसके साथ कुछ अन्य कंडीशन भी होती हैं, जैसे आपके माता पिता माता पिता में से कोई सैनिक है, अर्धसैनिक बल है, कार्यरत हैं, या फिर राज्य या फिर सेंट्रल के कोई कर्मचारी हैं, ठीक है, जैसे बाहर के भी हैं लेकिन आपकी सेवा यहाँ पर है, जो बाहर स्थानांतरित नहीं हो सकते तो भी आप भर सकते हैं। इसमें कुछ कंडीशंस ये चीज़ें हैं। तो आवेदन पत्र के लिए जो पात्रता है इसको आप डिटेल में पढ़ लेना, ठीक है। ये बाकी चीज़ें जो अन्य फॉर्म में होती है वो सब हम आपको बता चुके हैं पहले भी, ठीक है। अब देखते हैं जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, शारीरिक स्वास्थ्यता वगैरह, ये कोई ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, ठीक है। चलिए इंपॉर्टेंट चीज़ें अब हमारे पास क्या निकल कर आती हैं, ये देख लेते हैं। अच्छा देखिए इसमें जो प्लेयर हैं, जो खिलाड़ी हैं स्पोर्ट्स कोटे से, तो उन लोगों के लिए यहाँ पर कहाँ कहाँ उनको मौका मिलने वाला है, तो ये जो इंडेक्स, ये जो टेबल बनी हुई है, इस टेबल को आप देख लीजिए डिटेल में, तो इसमें से आप अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा आपके। ऑनलाइन आवेदन पत्र ही ये सबमिट होंगे आपके, ऑनलाइन भरे जाएंगे। अब जो है शुल्क की अगर बात करें, जो महत्वपूर्ण है शुल्क भी, तो जो अनरिजर्व्ड हैं दोस्तों, अनारक्षित हैं और ओबीसी हैं, उन लोगों के लिए यहाँ पर तीन सौ रुपये फीस रखी गई है, ठीक है। और एससी और एसटी और ईडब्ल्यूएस, ठीक है, इनकी अगर बात करें तो यहाँ पर डेढ़ सौ रुपये फीस होगी। जो दिव्यांग होंगे, पीएच हैं, हैंडीकैप्ड हैं, ठीक है, उनके लिए अगर हम बात करते हैं तो उनके लिए यहाँ पर डेढ़ सौ रुपये फीस रखी गई है। और जो ऑर्फन है, अनाथ है, उनके लिए कोई फीस यहाँ पर नहीं पड़ने वाली है, ठीक है। अब जो है बाकी क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पर होती हैं, सिलेबस। तो दोस्तों सिलेबस हम देखते हैं फटाफट से कि किस प्रकार का सिलेबस यहाँ पर रहने वाला है, ठीक है। सिलेबस में आपके क्या क्या चीज़ें होती हैं, ये परिशिष्ट वगैरह जो देख रहे हो ना आप, ये परिशिष्ट वगैरह जब आपकी आप निकलने वाले हो, जब आप निकल जाओगे, आप मेरिट में आ जाओगे, उसके बाद ये सब आपके काम आएंगे, ठीक है ना। इनको फिल करके इसके अनुसार ही जो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है उस समय ये सब काम आते हैं और इसी के अनुसार फॉर्मेट उस समय बनाया जाता है। तो फिलहाल ये ज़रूरी नहीं है। देखिए इसमें भाग एक दिया है, तो भाग एक में आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर भाग एक में हिंदी दिया है, ठीक है, विषय सामान्य हिंदी, हिंदी भाषा वगैरह, ठीक है, तो इसमें दिया गया है। और उसके बाद बात करेंगे, ये बीस अंक का आएगा इसमें हिंदी वगैरह, ठीक है। तो हिंदी का सिलेबस देख लीजिए आप, हिंदी में क्या क्या आएगा। मैं इस टेलीग्राम अपने इस पीडीएफ को अपने टेलीग्राम ग्रुप पर डाल दूंगा, तो वहाँ पर आप इसको डिटेल में देख सकते हैं। उसके बाद भाग दो में आप देखें, यहाँ पर भाग दो में सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन दिया है, ठीक है, जिसमें आपको मानसिक योग्यता, तर्क शक्ति, रीजनिंग वगैरह भी आपको देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो रीजनिंग वगैरह ये आपको सब आपको देखने को मिलने वाला है, तो आप जो है वहाँ पर इसको अच्छे तरीके से देख लीजिए। अब बात करेंगे अशाब्दिक मानसिक योग्यता में आपसे दर्पण, श्रृंखला, सादृश्य, वर्गीकरण, कागज मोड़ना, कागज काटना, आकृति निर्माण, ये सारी चीज़ें जो है पूछी जाएंगी वहाँ पर। बात करेंगे अशाब्दिक मानसिक योग्यता में, इसमें वर्णमाला, कूट लेखन, तो ये रीजनिंग के हैं, रीजनिंग का सिलेबस है। और यहाँ पर फंडामेंटल जो कंप्यूटर का है दोस्तों, कंप्यूटर से भी आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, जैसे कि आपको पता ही है हर एक परीक्षा में जो है यहाँ पर देखने को मिलते हैं, तो कंप्यूटर का भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं कंप्यूटर के सिलेबस की, तो इसको भी डिटेल में आप पढ़ लेना, ठीक है, इतना डिटेल हम नहीं कर सकते अभी ना। तो भाग दो में इतिहास और उसके लिए है, इतिहास वगैरह के लिए, वो अभी तो हम भाग एक की बात कर रहे थे, ठीक है, खंड क की बात, भाग दो का ख है, तो इसमें भारतीय इतिहास वगैरह, ठीक है, इतिहास और ये राष्ट्रवाद, विश्व, ये सारी चीज़ें इतिहास का है। और उसमें भूगोल है, ठीक है, और भूगोल का सिलेबस भी दिया है, इसमें राजनीति विज्ञान का सिलेबस भी दिया है। अब बात करेंगे इसमें आगे तो और क्या-क्या है देख लेते हैं फटाफट से एक नज़र में। नागरिकता, राष्ट्रीय क्षेत्रीय दल, ठीक है, ये उसमें आ जाएगा पॉलिटी में। अर्थशास्त्र, इसमें अर्थशास्त्र का सिलेबस भी दिया है। अर्थशास्त्र के अंदर आपको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है इस एग्जाम की अगर आप प्रिपरेशन करते हैं। भाग तीन की बात करें तो उत्तराखंड से संबंधित विविध जानकारी है जो 40 अंक का आपका रहने वाला है, ठीक है। तो 40 नंबर का रहेगा उत्तराखंड आपका, सारी चीज़ें आपको पढ़ना है भाई, ठीक है। जितनी चीज़ें इसमें सिलेबस में दी हैं ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है, यानी कि 40 नंबर का ये रहा, 20 नंबर की हिंदी रही, और जो खंड भाग दो है वो रहेगा आपका 40 नंबर का, ठीक है। तो 40, 40, 80 और 20 नंबर की हिंदी आप लोगों के लिए रहेगी। तो कुल मिला के 100 नंबर की ये परीक्षा होगी, ये चीज़ें आपके एग्जाम में आने वाला है। तो दोस्तों ये सिलेबस था और पदों का विवरण इस प्रकार से था, और आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपको क्या-क्या चाहिए वो सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर आप लोगों को बता दी, आपसे डिस्कस कर लिया है, ठीक है। तो 40 अंक मैंने जैसे आपको बताया, तो ये 40 अंक का ये भी रहने वाला। अगर इसमें फिर भी आपको कोई चीज़ लगता है, डाउट लगता है, कोई चीज़ समझ में नहीं आती है, तो ज़रूर कमेंट करके आप बता सकते हैं। हालांकि मुझे लगता है कि आ, ऐसा कुछ भी नहीं है जो आप लोगों के समझ में अभी तक नहीं आया होगा, है ना, ऐसा कुछ भी नहीं था इसमें, तो सब कुछ इसमें समझ में आ ही गया होगा यार, मैं समझता हूँ। अगर फिर भी नहीं आया तो आप जो है मुझसे संपर्क कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, टेलीग्राम पर पूछ सकते हैं, और बाकी कमेंट करके आप बताएंगे तो मैं अधिकतर कमेंट का जो है रिप्लाई कर लेता हूँ, ठीक है। अगर कोई ज़रूरी हो या कभी नहीं कर पाया तो फिर टेलीग्राम पर भी उसका सोल्यूशन दे दिया जाता है। देखिए इसमें चौबीस तारीख से ये फॉर्म भरे जाएंगे और चौदह अक्टूबर तक इसकी डेट रहने वाली है। ये सबसे महत्वपूर्ण है, ये चीज़ ध्यान रखना। जल्दी से जल्दी जितना जल्दी होता है आप जो है फॉर्म को फिलअप कर लीजिए। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है, यही जानकारी आप लोगों को देनी थी। नए पद आए थे ग्रुप सी के, तो सोचा आप लोगों तक पहुंचा दूं। हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। इस परीक्षा के लिए आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं दोस्तों हमारी तरफ से। जय हिंद।